नमस्कार, आप देख रहे हैं कलम न्यूज। जिला कलेक्टर हनुमानगढ़ जाकिर हुसैन की अध्यक्षता में जिला बाल संरक्षण कमेटी की बैठक हुई। इस बैठक के अंदर खास रूप से जिला पुलिस अधीक्षक प्रीति जैन ने भी शिरकत की है। आपको बता दें कि समाज कल्याण विभाग की ओर से हनुमानगढ़ जिले के अंदर विभिन्न स्थानों पर छात्रावास चल रहे हैं और गरीब तबके के छात्र छात्राओं को शिक्षा देने के लिए, उनके जीवन स्तर को सुधारने के लिए कई प्रकार की जन कल्याणकारी योजनाएँ राज्य सरकार के द्वारा चलाई जा रही हैं। उसी की कड़ी में आज यह बैठक रखी गई है और समाज कल्याण विभाग की ओर से जितनी भी जन कल्याणकारी योजनाएँ चल रही हैं उसकी समीक्षा की गई है और जिला बाल संरक्षण कमेटी के अंदर खुलकर चर्चा की किस प्रकार छात्रावासों के अंदर सुरक्षा बढ़ाई जावे, क्योंकि कई स्थानों पर ग्रामीण क्षेत्रों के अंदर भी छात्रावास बने हुए हैं और समाज कल्याण अधिकारी के द्वारा पुलिस विभाग के अधिकारियों को बताया गया कि जो ज़िले के अंदर जितने भी छात्रावास चल रहे हैं उनकी सुरक्षा के लिए पुलिस मित्र वहाँ पर समय समय पर अगर जाएँगे तो वहाँ पर छात्र छात्राओं के अंदर मन के अंदर अच्छे भाव पैदा होंगे और वे अपने को सुरक्षित मानेंगे। इसीलिए उन्होंने आज निवेदन किया है कि पुलिस विभाग के जो पुलिस मित्र बने हुए हैं वे समय समय पर छात्रावास के जितने भी छात्र छात्राएँ हैं वहाँ के इंचार्ज हैं उनसे वे संपर्क बनाए रखें ताकि ज़िले के अंदर छात्रावासों में सुरक्षा व्यवस्था सुनिश्चित की जा सके। आइए आपको सुनाते हैं कि समाज कल्याण अधिकारी का इस संबंध में क्या कहना है।
जी, आज जो जिला बाल संरक्षण इकाई की बैठक हुई थी उसमें सामाजिक न्याय अधिकारिता विभाग के जो ज़िले में छात्रावास संचालित हैं, विशेषकर तीन बालिका छात्रावास, इन सभी छात्रावासों के अंदर बच्चों को अच्छा माहौल मिले, सुरक्षा का माहौल मिले, इसलिए आज की बैठक में माननीय जिला कलेक्टर महोदय के समक्ष पुलिस विभाग में एसपी मैम से रिक्वेस्ट की गई कि जितने भी छात्रावास में जितने भी नियमित रूप से जो है पुलिस मित्र जो हैं वहाँ जाएँ, संवाद रखें, जिससे कि बालिकाओं में भी सुरक्षा का माहौल महसूस हो और अपनी वो कोई अगर ऐसी बात है जो परेशान हो रहे हैं, घर से दूर हैं, किसी को नहीं बता पा रहे हैं, तो वो उन्हें पुलिस के माध्यम से उचित सुरक्षा भी प्राप्त हो। और विशेषकर जो छोटे बच्चे हैं जो गलत संगत में ना पड़ जाएं और ऐसी स्थिति में उनको सुरक्षा का माहौल मिलने के लिए हम लोगों ने पुलिस के माध्यम से भी ये सुनिश्चित किया है कि सादे कपड़ों में पुलिस छात्रावास में भी निरंतर संवाद रखे और उन बच्चों की समस्याओं का हल करे। बहुत बहुत धन्यवाद।
अब देखना होगा कि जिला पुलिस अधीक्षक की ओर से और जिला प्रशासन की तरफ से समाज कल्याण के जितने भी छात्रावास चल रहे हैं उनकी सुरक्षा व्यवस्था किस प्रकार सुनिश्चित की जाती है और ज़्यादा से ज़्यादा वहाँ पर पुलिस मित्र पहुंचकर उनकी देखभाल करते हैं और उनको संरक्षण प्रदान करते हैं। कलम न्यूज़ के लिए गुरुदेव सिंह सैनी की रिपोर्ट।